लेकिन जिस तरीके से मैं पिछले कई दिनों से देख रही हूँ तो हाउस 12 बजे के बाद बराबर नहीं चल पा रहा है तो ये जिम्मेवारी किसकी है? ये गवर्नमेंट की जिम्मेवारी है, ये जो हाउस के चेयरमैन है उनकी जिम्मेवारी है। कानून कायदे बने हैं, हाउस को जो लोग नहीं चलने देते हैं तो ये चेयरमैन की जिम्मेवारी है, जो कानून कायदे बने उनका इस्तेमाल करें।
का एक वीडियो इसमें वायरल किया जा रहा है मुसलमानों को लेकर के। क्या लगता है दलित और मुसलमान में फिर से गठबंधन नहीं होने देंगे तमाम लोग? एक फिर से दलित और मुस्लिम में बवाल मचाने की कोशिश की जा रही है। आपको बताएंगे उस वीडियो में आखिर क्या है। हामिद अंसारी को लेकर के मायावती का एक बड़ा बयान था जो इस वीडियो में दिखाया गया था। उस वीडियो की निष्पक्ष जांच करके हमने एक सबूत तैयार किया है जो आपको इस वीडियो में बताएंगे। और कांग्रेस के राहुल गांधी ने कहा प्रधानमंत्री जी जब भी मंच पर चढ़ते हैं तो झूठे भाषण देते हैं। वो तमाम खबरें सोचिए, आपको बड़ी खबर बताते हैं। जिस स्कूल में कुछ दिन पहले 26 जनवरी के दिन सरस्वती जी का जब फोटो लगाकर पूजा करना लोगों ने चाहा तो उस पर उस स्कूल की टीचर ने रोक लगाया था। और आज उस स्कूल के टीचर ने कहा कि इस स्कूल में अंबेडकर साहब की स्टैचू लगाई जाएगी, लेकिन उस पर सवर्णों ने धक्का मुक्की की। वो तमाम खबरें जो लगातार वायरल है। सोचिए, समाजवादी पार्टी के कई सहयोगी भाजपा में शामिल हो सकते हैं। वो तमाम खबरें आज हम आपको बताएंगे जो लगातार वायरल हो रही है। चलिए एक एक खबर पर नजर डालते हैं और आपको समझाते हैं आज का क्या मामला है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं पराग और आप देख रहे हैं deshi psb vlog। आज की वो तमाम खबरें जो लगातार वायरल है उन सभी खबरों पर नजर डालेंगे, एक एक खबर आपको बताएंगे आखिर क्या हो रहा है। सोचिए, आप लोग कल्पना नहीं कर सकते, यह वीडियो उस समय वायरल की जा रही है जब मुस्लिम और दलित का गठजोड़ होने वाला है। सोचिए वो तमाम खबरें। लोग इस समय मुस्लिम के और दलितों का दंगा कराने की व्याकुलता में लगे हुए हैं। सोचिए, इस समय वो वीडियो लगातार वायरल है। वीडियो में बताया गया है कि बीएसपी विरोधियों द्वारा एक वीडियो जिसमें बहन मायावती जी राज्यसभा संसद में राज्यसभा चेयरमैन हामिद अंसारी सवाल करती हैं कि जब जनता के मुद्दे को सांसद द्वारा बात रखने का समय आता है तब आप सदन छोड़कर चले जाते हैं, सदन को चलाएगा कौन? मगर विरोधी कह रहे हैं उनका नमाज पढ़ने का समय रहता है, इसीलिए बहन जी उनको रोकना चाहती थी, जबकि बहन जी ने वीडियो में नमाज का जिक्र नहीं किया। और दूसरी बात, ये वीडियो इस समय ही वायरल हो रहा है, कहीं बीएसपी के प्रति मुस्लिम वर्ग में नफरत तो नहीं भरना चाहते ये लोग। वो तमाम खबरें जो लगातार आज वायरल है। आप सोचिए, कांग्रेस ने नरेंद्र मोदी के खिलाफ एक बड़ा शब्द लिखा। उन्होंने लिखा कि चुनावी मंच हो या संसद, प्रधानमंत्री हर भाषण सिर्फ झूठ का अंबार होता है। वह अपने झूठ, अपनी तालियों और अपनी मीडिया के बीच इतने मग्न हो गए हैं कि जनता से जुड़ा हर सवाल उन्हें क्रोधित कर देता है। क्रोध विकास की नहीं विनाश की गारंटी है। ये लिखा राहुल गांधी ने, ये बड़ी खबर लिखी है। आपको बताते हैं आखिर नूर अहमद अजहरी ने क्या ट्वीट करके लिखा। जिस तरह लोग मुसलमानों और दलितों के प्रति एक नफरत फैलाने की कोशिश कर रहे हैं, वही मुसलमानों को लेकर के नूर अहमद अजहरी ने एक बड़ी खबर लिखी है। दलित और मुस्लिम का गठजोड़ हो जाए, इसके लिए तमाम मुस्लिम कोशिश कर रहे हैं कि मुस्लिम समुदाय और दलित समुदाय एक हो जाए। मुसलमानों की चाहिए कि अपने अंदर सियासी शऊर पैदा करें, वैसे ही बहुत देर हो चुकी है, अब अपना वक्त बर्बाद ना करें और हर हाल में हुक्मरान के गलत रवैये का विरोध करें, कमरों से बाहर निकलें। मैं फिर कहूँगा कि मोदी और भाजपा से मुकाबला करना है तो दलित समाज को नज़र अंदाज ना करें, बिना देर किए हुए दलित समाज से हाथ मिलाओ। सोचिए, इन्होंने वो सही जानकारी लिखी है कि जब तक मुसलमान और दलित एक साथ नहीं होगा तब तक उन तमाम लोगों को हराना मुश्किल है। सोचिए, आप लोग कल्पना नहीं कर सकते, जो इन्होंने लिखा वो सही लिखा है। आज आपको बड़ी खबर बताते हैं, झालावाड़ा में दलित पार्षद भीम आर्मी पूर्व जिला अध्यक्ष अंजना भैरवा बाबा साहेब की प्रतिमा लगाने के लिए धरना दे रही थी। सवर्ण प्रदर्शकों ने बहन के साथ धक्का मुक्की कर जाति सूचक शब्दों से अपमानित किया। मौके पर पहुंची भीम आर्मी एफआईआर दर्ज करवाई। सोचिए, ये आपके सामने तस्वीर शो हो रहा है। ये तमाम लोग पहुंच करके उन तमाम जातिवादी लोगों के खिलाफ एफआईआर दर्ज करवाई है। आप कल्पना नहीं कर सकते वो तमाम बड़ी बड़ी खबरें जो लगातार आज वायरल है। आप कल्पना करिए कि अगर बीएसपी का कोई कार्यकर्ता या बीएसपी का कोई भी व्यक्ति भाजपा में शामिल हो जाता तो कितना हंगामा होता देश में। लेकिन वहीं पर आज बीएसपी को छोड़िए, बीजेपी के व तमाम इंडिया गठबंधन के लोग बीजेपी में शामिल हो रहे हैं, कोई उंगली तक नहीं उठा रहा है। और जो गारंटी मांगते थे उनके खास मित्रों को भी बीजेपी में शामिल होते हुए देखा गया है। सोचिए किस प्रकार से अखिलेश यादव जी कह रहे थे कि अब बीएसपी की गारंटी कौन लेगा, लेकिन वहीं पर गठबंधन के तमाम लोग बीजेपी में शामिल हो गए। अब अखिलेश यादव जी अकेले क्या करेंगे? सोचिए, वो तमाम खबरें हैं जो लगातार आज वायरल हो रही है। जीतू रजोरिया ने लिखा कि समाजवादी पार्टी का गढ़ कहे जाने वाले इटावा, जहां पर कल सैकड़ों समाजवादी पार्टी के कार्यकर्ताओं ने भारतीय जनता पार्टी में शामिल होने का फैसला लिया। इससे पहले समाजवादी पार्टी के करीबी एक बिजनेसमैन ने भी भारतीय जनता पार्टी में शामिल होने का फैसला लिया था और इस बात को कोई नहीं कह सकता कि समाजवादी पार्टी के कार्यकर्ता और नेताओं की समाजवादी पार्टी के बाद बीजेपी मनपसंद पार्टी है। और आपको पता ही होगा उनका आधा परिवार भारतीय जनता पार्टी में पहले से ही है मौजूदा। मगर मजे की बात यह देखे कि उनके कार्यकर्ता यह कहते नजर आते हैं कि बीएसपी का वोट बीजेपी को ट्रांसफर होता है। सोचिए, पूरा परिवार वोट दे या ना दे, लेकिन बीजेपी के साथ है और बीजेपी वाले उनको साथ लेकर चलते भी हैं, लेकिन सपा वाले कहते हैं कि बीएसपी का वोट ट्रांसफ़र होता है। दरअसल ये बात बिल्कुल गलत है। आपको बता दें, बीएसपी का कोई भी वोट कहीं पर भी ट्रांसफ़र नहीं होता है। हाँ, चंद्रशेखर के आने से कुछ तो बदलाव जरूर होगा, लेकिन वो चंद्रशेखर के अलावा किसी और पार्टी को वोट नहीं दे सकते। ये तमाम वो बड़ी खबर है जिस पर नज़रअंदाज करना शायद गलत होगा। आप कल्पना नहीं कर सकते। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा भी आप लोग शेयर कीजिएगा ताकि उस खबर को लोग समझ सकें। सोचिए, जिस तरह से दलित और मुस्लिम को तोड़ने की साजिश की जा रही है, ये मैं कल पहले वीडियो में भी बता चुका हूँ कि क्या ये दोनों होने इकट्ठा देंगे या नहीं होने देंगे, क्योंकि दलित मुस्लिम का गठजोड़ होने के बाद किसी और पार्टी का यहाँ पर जुमला नहीं चलने वाला है। आपको बता दें कि यदि चंद्रशेखर आज़ाद रावण और मुस्लिम बहन मायावती जी अगर एक साथ हो जाती हैं तो फिर आप बता दें कि यहाँ पर किसी की जुमला या किसी की दाल गलने वाली नहीं है। बाकी आप लोग की क्या राय है, क्या प्रतिक्रिया है, इस पर भी जानना बेहद ज़रूरी है। दोस्तों, अपनी राय ज़रूर दीजिएगा इस कमेंट बॉक्स में और मुझे वो तमाम जानकारी शेयर कीजिए ताकि मैं अपने वीडियो में आगे बता सकूं। इस वीडियो में दोस्तों बस इतना ही। मिलेंगे एक और नई खबर, एक नई राजनीतिक खबरों के साथ। तब तक के लिए जय भीम, नमो बुद्धाय।
लेकिन जिस तरीके से मैं पिछले कई दिनों से देख रही हूँ तो हाउस 12 बजे के बाद बराबर नहीं चल पा रहा है, तो ये जिम्मेवारी किसकी है? ये गवर्नमेंट की जिम्मेवारी है, ये जो हाउस के चेयरमैन है उनकी जिम्मेवारी है। कानून कायदे बने हैं, हाउस को जो लोग नहीं चलने देते हैं तो ये चेयरमैन की जिम्मेवारी है, जो कानून कायदे बने उनका इस्तेमाल करें, वो रास्ते निकाले। जब वो रास्ते नहीं निकाल पा रहे तो मुझे तो फिर बोलना है।